Hello everyone, welcome to the Art and Craft Villa. I'm Kiran Raje and I'm back with new creative idea. Guys, आज हम बनाने वाले हैं बहुत ही सुंदर और यूजफुल आर्ट प्रोडक्ट, वो भी cardboard से। यस, cardboard से हम बनाने वाले हैं। गाइस, हम क्या बनाने वाले हैं वो तो आपको वीडियो देखने के बाद ही पता चलेगा। बट गाइज, मुझे एक बात आप लोगों को बोलनी है। आप में से कई लोग हैं जो वीडियो देखते तो हैं बट चैनल को subscribe नहीं कर रखा है और बेल आइकन प्रेस नहीं कर रखा है। तो मुझे ये चीज समझ नहीं आती, वीडियो आप देखते हो क्योंकि आपको मेरे वीडियोस पसंद आते हैं तो चैनल को subscribe भी कर दो और बेल आइकन भी प्रेस कर दो ताकि आपको मेरे अपकमिंग वीडियोस के नोटिफिकेशन जल्दी जल्दी से मिल जाए और सबसे पहले आप मेरे वीडियोस देख पाए। गाइज, अगर आपको मेरे वीडियोस पसंद आते हैं तो लाइक करना और comment करना बिल्कुल नहीं भूलना है। तो मैं तो टाइम बिल्कुल वेस्ट नहीं करने वाली हूँ क्योंकि आज का प्रोडक्ट बनने वाला है बहुत ही अमेजिंग, सीरियसली। तो without wasting time let's start. So guys, मैंने यहाँ लिए हैं टू पीस cardboard के। आप कोई भी cardboard यूज़ कर सकते हो। अब मैंने एक पेपर लिया है, इसके ऊपर मैं कुछ ड्राइंग कर रही हूँ। गाइज, मैं यहाँ ड्रॉ कर रही हूँ फिश। आप चाहें तो कोई भी डिफरेंट मोटिफ यूज़ कर सकते हो, लाइक पिकॉक, एलिफेंट या कुछ भी जो भी आपको पसंद हो। सिर्फ आउटलाइन करना है, डिटेलिंग करनी नहीं है और इसे पेपर को कट कर लेना है। तो गाइज, कट करने के बाद में ये हमारा स्टेंसिल हो गया है तैयार और इस स्टेंसिल को हमें cardboard के ऊपर रखना है और ट्रेस कर लेना है। ट्रेस करने के बाद हमें इसे कट कर लेना है। तो गाइज, मेरा जो cardboard है ये थोड़ा सा पतला है, इसलिए मैं इसे सीजर से ही कट कर रही हूँ। अगर आपका स्ट्रॉन्ग cardboard है, मोटा cardboard है, तो आप उसे पेपर कटर या नाइफ की हेल्प से कट कर सकते हो। गाइज, पतला cardboard होने के कारण मैंने यहाँ पर फोर पीस कट किए हैं, बट अगर आपका मोटा cardboard है या आपका स्ट्रॉन्ग cardboard है तो आप ओनली टू पीस कट करोगे तो भी चलेगा। क्योंकि ये पतला cardboard है तो मैं यहाँ पर दो पीस स्टिक कर रही हूँ इस तरह से Fevicol से। तो अब आप समझ रहे हो ना कि आपको दो पीस ही कट करने हैं अगर आपका मोटा cardboard है तो, और पतला है तो इस तरह से चिपका कर उसे थोड़ा स्ट्रॉन्ग बना लेना है। अब मैं यहाँ यूज करूंगी मास्किंग टेप और मास्किंग टेप से इसके एजेस को सिक्योर कर लूंगी। सो गाइज, टेप के इस तरह से एक एक पीसेस हम टीयर करते जाएंगे और लगाते जाएंगे तो बहुत टाइम लगेगा। तो चलो मैं आपको दिखाती हूँ कि फास्ट फॉरवर्ड में मैं किस तरह से काम करती हूँ, जल्दी जल्दी काम करने का मेरा क्या तरीका है। I hope आप लोग भी इस तरह से यूज करते होंगे। तो मैं सारी फिंगर्स के ऊपर टेप के छोटे छोटे पीसेस ले लेती हूँ और फिर एक साथ में इन्हें लगा देती हूँ। तो मुझे तो ये काम करने में बहुत मजा आता है। तो क्या आप भी इस तरह से शॉर्टकट यूज करते हो? comment करके जरूर बताना। दोनों फिश के एजेस को हमने मास्किंग टेप से इस तरह से सिक्योर कर लिया है। अब मैंने लिया है एक बॉल और यहाँ यूज कर रही हूँ मैं wall putty.
गाइस बिल्कुल ध्यान से ये प्रोसेस देखते जाइएगा। अगर आप कोई भी पार्ट मिस नहीं करोगे तो आपका भी आर्ट पीस बहुत ही सुंदर और स्ट्रांग बनेगा और कोई मिस्टेक नहीं रहेगी। अब आप देख सकते हो मैंने इसमें लिया है थोड़ा सा Fevicol. अब आप पूछोगे कि Fevicol कितना लेना है, क्या क्वांटिटी है, तो बस आप देखते जाओ, सारे स्टेप मैं इसके अंदर कवर करूंगी, कुछ भी मिस नहीं होने वाला है। तो Fevicol को इस तरह से सबसे पहले आपको मिक्स कर लेना है। उसके बाद आपको चेक करना है इस तरह से बाइंड करके, आपको इस तरह से मुट्ठी बना के देखना है और ये अगर बाइंड हो जाए इसका मतलब ये सही है। अब थोड़ा थोड़ा सा आपको पानी लेते जाना है और जैसे बिल्कुल आप आटा गूंथते हो, आटा लगाते हो, उसी तरह आपको थोड़ा थोड़ा पानी लेते जाना है और उसका डो बनाना है। सो गाइज अच्छे से नीट करने के बाद में आपका क्ले हो गया है तैयार। तो अब इसे चेक कर लेना है कि कहीं इसमें क्रैक्स तो नहीं आ रहे हैं ना, और इसे गीले कपड़े से ढक कर रख देना है ताकि ये लंबे समय तक आपका साथ निभाए, क्योंकि ये है Wall putty क्ले जो जल्दी जल्दी ड्राई हो जाता है और जिसे आपको बहुत स्पीड में काम करना होता है। अगर आप गीले कपड़े से इसे ढक कर रख दोगे तो ये ज़्यादा देर तक वेट रहेगा और आप उसे ज़्यादा देर तक काम कर सकोगे। अब फिश के ऊपर इस तरह से क्ले लगाते जाना है और पानी की हेल्प से आपको इसे स्प्रेड करना है और स्मूथ करना है। पूरी फिश को आपको इस तरह से कवर कर लेना है, थोड़ा सा उठाव देना है इसमें थोड़ा, तो क्ले थोड़ा ज़्यादा यूज़ करिएगा और पानी से इसे स्मूथ कर लीजिए। कंप्लीट स्मूथ होने के बाद में हम इस पर डिटेलिंग करेंगे और उसके लिए मैं यूज़ कर रही हूँ टूल्स। अगर आपके पास इस तरह के टूल्स नहीं है तो बिल्कुल टेंशन मत लो, आपके पास जो भी सामान है आप वो यूज़ कर सकते हो। लाइक आप यहाँ पर पेंसिल यूज़ कर सकते हो और इस तरह से लाइन बना सकते हो, और आप पेन का जो कैप होता है वो यूज करके इस तरह से डिटेलिंग कर सकते हो, और आप अपने खुद के कोई पैटर्न्स भी बना सकते हो। यहाँ पर जो मैं ये टूल यूज कर रही हूँ इसकी जगह आप स्ट्रॉ ले सकते हो, उसे हाफ कट करके और इस तरह से कर्व शेप देकर पैटर्न बना सकते हो। तो गाइज आप अपने घर में जो रखे हुए हैं वो सामान भी यूज करके ब्यूटीफुल सा आर्ट तैयार कर सकते हो। जरूरी नहीं है कि आपके पास ये टूल्स होंगे तो ही आप काम कर पाओगे। तो हमारी ये फिश का डिटेलिंग मुझे तो बहुत पसंद आ रहा है और कंप्लीट डिटेलिंग करेंगे। अभी इसका फेस का डिटेलिंग भी कर लेते हैं। यहाँ पर हम लिप्स बना लेते हैं, आईज बना देते हैं और ये हमारी फिश हो गई है तैयार और इसे हम ड्राई होने के लिए रख देते हैं। तो इस तरह से मैंने जो ये फिश बनाई है सेम इसी तरह से मैंने दूसरी फिश भी बनाई है, बट आप देख सकते हो ऑपोजिट डायरेक्शन में बनाया है। तो ये चीज का आपको स्पेशली ध्यान रखना है कि ऑपोजिट डायरेक्शन में बनाना है और पीछे की तरफ भी आपको क्ले लगा लेना है। और ये हो गया है ड्राई और मैं इस पर कर देती हूँ सैंडिंग विथ सैंड पेपर। तो आपको सैंड पेपर लेना है और इसे स्मूथ कर देना है गाइज, बिल्कुल स्मूथ कर लेना है। तो बिल्कुल भी आपके इसको इसके ऊपर दाने दाने से जो हो जाते हैं वो नहीं दिखने चाहिए।
और बहुत स्मूथ होना चाहिए एक तरह से। आप समझ रहे हो ना मैं क्या कहना चाह रही हूँ। और स्मूथ करने के बाद में आपको इसकी डस्टिंग कर लेनी है, जितना भी आपने स्क्रैच किया है वो सारा आप ब्रश की हेल्प से हटा लीजिए। अब आप देख सकते हो मैंने यहाँ लिया है अमूल चीज का बॉक्स का ये लिड। तो इस तरह का आप कुछ भी सामान ले सकते हो, क्योंकि मैं वेस्ट मटेरियल ही यूज कर रही हूँ। यहाँ पर कोशिश कर रही हूँ कि जितने ज्यादा वेस्ट मटेरियल हो सके वो यूज कर लूँ। और क्ले इस बार मैंने थोड़ा सा पतला बनाया है और इस तरह से आपको इसमें फिल कर लेना है। सो गाइज, अच्छे से क्ले फिल करने के बाद में हमें फिश लेनी है और यहाँ पर इस तरह से फिश को लगा देनी है। अब इस फिश को भी स्टैंड करने के लिए आपको अच्छे से क्ले को यहाँ पर दबा दबा के लगाना होगा और फिश को बहुत अच्छे से सिक्योर कर लेना है। और जो लिड के अंदर आपने क्ले लगाया है उसे भी पानी की हेल्प से आपको स्मूथ कर लेना है। साइड में भी एजेस में कहीं पर भी रहना नहीं चाहिए, अदरवाइज ये आपका ब्रेक हो सकता है, फिश निकल सकती है बाद में। तो ये निकले नहीं, इसलिए आपको क्ले से इसे बहुत अच्छे से फिक्स कर लेना है, सिक्योर कर लेना है। सो गाइज, इस फिश को मैं थोड़ा सा सपोर्ट दे देती हूँ ताकि ये मूवमेंट ना करे, हिले नहीं और बिल्कुल स्ट्रेट रहे ड्राई होने तक। और दूसरे डायरेक्शन में मैं भी फिश लगा देती हूँ। बट गाइज ये ध्यान रखेंगे कि हम दोनों फिश का फेस एक ही डायरेक्शन में रखा है। और क्ले की हेल्प से इसे इस तरह से स्टिक कर देंगे, स्मूथ कर देंगे और ड्राई होने देंगे। ड्राई होने के लिए सपोर्ट देना जरूरी है। ड्राई होने के बाद में ये कुछ इस तरह का लगेगा और ये बहुत सुंदर लग रहा है व्हाइट पीस। गाइस आप समझ गए होंगे कि मैं ये क्या बना रही हूँ। अगर आप सच में समझ गए हो कि मैं क्या बना रही हूँ तो अब भी comment करके बता दो कि ये मैं क्या बना रही हूँ, क्योंकि लास्ट में तो मैं आपको बताऊंगी ही कि क्या बन रहा है और क्लियरली समझ में आ जाएगा कि क्या बन रहा है। तो आप अभी comment सेक्शन में comment करके बताओ जल्दी से कि आपको क्या लग रहा है कि ये क्या बन रहा है। अब मैंने इसको कर दिया है बिल्कुल ब्लैक पेंट और ब्लैक एक्रेलिक कलर से पेंट करने के बाद में ये कुछ ऐसा लग रहा है, बट इसे और सुंदर बनाना है जिसके लिए मैंने लिए हैं metallic colours. Yes, metallic colour से इसका लुक बहुत अमेजिंग आने वाला है। तो मैंने यहाँ लिया है green, blue and pink metallic colour. Acrylic shades हैं बट मेटेलिक हैं तो थोड़ा डिफरेंट लगेगा और बहुत सुंदर लगेगा। तो गाइस जब तक मैं इसे पेंट कर रही हूँ एक बार आप चेक कर लो कि आपने चैनल subscribe कर दिया है ना, और बेल आइकन तो प्रेस कर दिया है, और लास्ट तक वीडियो देखना और लास्ट में comment करके जरूर बताना कि आपको मेरा ये वीडियो कैसा लगा। और अगर पसंद आता है तो लाइक बटन भी प्रेस कर देना प्लीज। तो गाइज इस तरह से मैं स्पॉन्ज की हेल्प से इसे पेंट कर रही हूँ ताकि हमने जितनी भी डिटेलिंग करी है वो बहुत अच्छे से और क्लियरली विजिबल होनी चाहिए। सो गाइज कलरिंग करके हमारा आर्ट पीस हो गया है तैयार।
और गाइस, जैसे कि स्टार्टिंग में मैंने आपको बताया था कि beautiful and useful art piece आज हम बना रहे हैं, तो ब्यूटीफुल तो आप इसे देख ही सकते हो कि ये है, बट यूजफुल तो ये है हमारा tissue holder. Yes, tissue holder. तो कैसा लगा हमारा tissue holder with cardboard and wall putty clay, comment करके बताइएगा और लाइक कर दीजिएगा। Thank you so much watching till end. Bye bye, see you on next Sunday. Bye guys.